नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूँ मैं शनिदेव के दृष्टि प्रभाव से संबंधित कुछ विशेष जानकारियाँ लेकर। प्रिय दर्शकों, आज की इस परिवेश में ज्योतिष आम जनमानस के लिए सहज है, सरल है। लोग YouTube के माध्यम से और तरह-तरह के माध्यमों से ज्योतिष को भली भांति सीख रहे हैं, समझ रहे हैं। अब वहाँ उनके सामने एक बात आ जाती है और वो है शनिदेव की दृष्टि। प्रिय दर्शकों, ये आम व्यक्ति जानता है कि शनिदेव की दृष्टि विच्छेदात्मक है। वो जिस भाव पर दृष्टि डालते हैं, जिस चीज पर दृष्टि डालते हैं, उससे जातक को अलग कर देते हैं, विच्छेद करा देते हैं। प्रिय दर्शकों, वहाँ पर चर्चा शनिदेव के तीसरे दृष्टि की चलती है। ऐसा सुनने में आता है, अब जाहिर सी बात है ज्योतिषियों की ये मत ही है कि शनिदेव की तीसरी जो दृष्टि है वो बेहद खराब है, बेहद कष्ट प्रदायक है। आज हमारी चर्चा इसी पर है, शनिदेव के तीसरी दृष्टि की चर्चा। कैसी है ये दृष्टि? प्रिय दर्शकों देखिए, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि शनिदेव पृथकता कराने वाले ग्रह हैं। जहाँ उनकी दृष्टि पड़ती है उन भावों से वो पृथक कर देते हैं, विच्छेद करा देते हैं। तो ये बात केवल इनकी तीसरी दृष्टि पर लागू नहीं है, सातवीं और दसवीं पर बराबर बराबर लागू है। फिर तीसरी दृष्टि में ऐसा क्या है? प्रिय दर्शकों, इस विषय को समझने के लिए पहले आपको शनिदेव को समझना होगा। मैंने पूर्व में इस बात की चर्चा की है कि पापक ग्रह के रूप में देखा जाए तो शनिदेव और मंगल, मंगल कम पापग्रह है, शनिदेव ज्यादा पापग्रह हैं, लेकिन अंतिम परिणति के रूप में देखें तो मंगल ज्यादा खराब फल देने वाला ग्रह है शनिदेव की अपेक्षा। शनिदेव व्यक्ति को भव बंधनों से रगड़ करके, चाहे वो किसी भी तरह से कष्ट दे करके, वैराग्य उत्पन्न करा करके, और अंतिम परिणति जो उनकी आती है निकल करके, वो अत्यंत श्रेष्ठ परिणति देते हैं। मंगल ऐसा नहीं है, व्यक्ति को मंगल मोह में, भाव में पुनः एक बार धकेल देता है, चाहत आकांक्षा में पुनः एक बार धकेल देता है।
प्रिय दर्शकों, आध्यात्मिक दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो बड़ा ही गहरा महत्व है शनिदेव के तीसरी दृष्टि का। आज राशिफल में मैंने आपको काम त्रिकोण के बारे में बताया। जन्म कुंडली का जो लग्न है वो धर्म है। इसी क्रम से आप धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष बारहों भावों को देखिए तो लग्न धर्म, दूसरा भाव अर्थ, तीसरा काम और चौथा मोक्ष। प्रिय दर्शकों, आप जरा दृष्टि संबंध को समझने का प्रयत्न करिए। अगर शनिदेव लग्न में होंगे तो उनकी तीसरी दृष्टि तीसरे भाव पर पड़ेगी। तीसरा भाव काम का है, आकांक्षा का है, महत्वाकांक्षा का है। निसंदेह शनिदेव की जो तीसरी दृष्टि है तीसरे भाव पर पड़ते ही जबरदस्त चोट करेगी। क्यों? क्योंकि वो स्वतः धर्म में बैठे हैं। लग्न कौन सा है? लग्न क्या है? धर्म है। मैंने क्या कहा था कि अगर इस बात को समझना है, एक आम जनमानस के मन में ये बात डाल दी गई है कि शनिदेव की जो तीसरी दृष्टि होती है वो सबसे ज्यादा खराब होती है। हाँ, होती है, अगर भौतिक दृष्टिकोण से देखें तो निसंदेह होती है, क्योंकि वहां अगर लग्न से, मैं हर भाव को समझा देता हूं, अगर शनिदेव लग्न में बैठे हैं तो उनकी तीसरी दृष्टि तीसरे भाव पर पड़ेगी जो कि महत्वाकांक्षा है। शनिदेव महत्वाकांक्षा का विनाश करेंगे। जब वो स्वतः धर्म में बैठे होंगे तो महत्वाकांक्षा का वो विनाश करेंगे। आपकी आकांक्षाओं को कैसे करेंगे ये भी जरा देखिए। आप पुरुषार्थ तो करेंगे, लेकिन जो चीज आपको तुरंत मिल जानी चाहिए थी वो तुरंत आपको नहीं मिलेगी। किसी चीज को हम पाने के लिए उत्सुक होते हैं, प्रयत्न करते हैं, वो चीज हमें चाहिए होती है, लेकिन जब वो समय पर नहीं उत्पन्न मिल पाती हमें, तो बाद में जब वो मिलती भी है तो उस चीज से हमें वैराग्य सा हो जाता है कि इसी चीज के पीछे हम इतना भागे और मिला भी तो अब, तो हमारे मन में क्या उत्पन्न होता है? वैराग्य। असल में शनिदेव के इस महान कृपा दृष्टि वाले प्रभाव की चर्चा आपके सम्मुख नहीं हो पाई। असल में शनिदेव की तीसरी दृष्टि आपके जीवन काल में एक महान सृजन करने वाली दृष्टि। किस चीज का सृजन, कैसा सृजन? वैराग्य का सृजन। शनिदेव की तीसरी दृष्टि असल में वैराग्य है। आगे बढ़िए, जन्म कुंडली का दूसरा भाव, ये असल में अर्थ का भाव है। यहां से शनिदेव की तीसरी दृष्टि कहां पर पड़ती है? मोक्ष भाव पर पड़ती है। दूसरा भाव है कौन? कुटुंब का भाव है। हमारे जीवन में हमारे पैर पकड़ने वाले, हमें बांधने वाले, हमें रोकने वाले कौन? हमारा मुंह और हमारा परिवार। एक तो हम अपने मुंह के चलते बंधते हैं हर जगह, चाहे वो खाना हो या बोलना हो, कुछ बोल के फंसते हैं या खाने के चक्कर में फंसते हैं। दूसरा हमारा कुटुंब।
असल में शनिदेव की जो तीसरी दृष्टि पड़ती है वो हमारे सुखों पर पड़ती है। जब हम इन चक्करों में फंसते हैं तो शनिदेव अपनी तीसरी दृष्टि डाल करके हमें उस सुख से हमें दूर करा के इस भव बंधन से बाहर निकालने के लिए हमें प्रयत्नशील करते हैं। अब उस समय तो हमें चोट ही लगती है। अपनों का जब साथ छूटने लगता है, जो अपने बड़े प्रिय होने लगते हैं, क्योंकि शनिदेव जहां बैठते हैं क्या करते हैं? स्थान वृद्धि करो मंदः, जहां बैठते हैं वहां की वृद्धि करेंगे। अच्छा, गुरु का असली गुण क्या है? गुरु का गुण, सबसे बड़ा गुण तो यही है कि जब तक वो मान लिया जाए कि गुरु शिष्य के सम्मुख जाता है और बुराई की बुराई कर देता है कि बुराई में ये बुराई है, बुराई में ये बुराई है, बुराई की वो बुराई कैसे करता है? बुराई की पचासों बुराइयां गिना देता है। अब जो बुरा है उसकी बुराइयां गिना ही दे तो उस विद्यार्थी को क्या समझ में आए? शनिदेव वो महानतम गुरु हैं जो बुराई के करीब आपको ले जाते हैं, बड़ी मात्रा में बुराई से आपको जोड़ते हैं, दिखाते हैं। वो अंधकार से भागना नहीं, वरन अंधकार के बीच जाकर उससे बाहर निकलने का मार्ग प्रशस्त कराते हैं। ऐसे गुरु हैं शनि। तीसरे भाव को लीजिए। तीसरा भाव काम का भाव है, महत्वाकांक्षा का भाव है। यहां पर बैठ करके शनिदेव क्या करते हैं? पंचम, उनकी जो तीसरी दृष्टि होती है पंचम भाव पर पड़ती है। पंचम भाव असल में धर्म का भाव है। जन्म कुंडली में तीन धर्म त्रिकोण, लग्न, पंचम और नवम। यहां पर बैठते हैं पुरुषार्थ में बैठकर, और कहां दृष्टि डालते हैं? तो उनकी दृष्टि तो विच्छेदात्मक है। तो सीधी सी बात है कि काम में बैठ करके और तीसरी दृष्टि डाल करके वो धर्म से विच्छेद करा देंगे। यही जवाब निकल करके आएगा ना कि तीसरी दृष्टि जब वो डालेंगे तो वहां से विच्छेद करा देते हैं। असल में शनिदेव की तीसरी जो दृष्टि है वो वैराग्य उत्पन्न कराती है। पंचम भाव धर्म का भी है और संतति का भी है, आपके ज्ञान का भी है। प्रिय दर्शकों, असल में जो ज्ञान है बंधन का, ये अपने आप में एक महान कारण है। याद रखिएगा, ज्ञानी हमेशा फंसते हैं, अज्ञानी नहीं। शनिदेव उस ज्ञान से, संतति भी क्या है? मोह है। संतति क्या है? मोह है। उस मोह से विच्छेद करा देते हैं। अब जरा गौर करिए, स्वतः कहां बैठे हैं? तो स्वतः बैठे हैं कामनाओं के भाव पर। अब कामनाओं के भाव में बैठे हुए और दृष्टि डालेंगे पंचम पर। मैंने एक उदाहरण दिया था कि इस सृष्टि में प्रकृति का खेल देखिए, क्या कमाल है कि दंड किससे दिलवाती है? संतति से।
वो दंड दिलवाने के लिए उसका दंड विधान इतना खतरनाक है कि वो संतति को आपके चुनती है कि ये दंड देगा तब जाकर के आपका आंख खुलेगा। शनिदेव स्वतः कामनाओं के भाव में बैठ करके आपके अंदर कामना उत्पन्न करा करके, हम सब जब अपने जीवन काल में कोई बुरा काम करते हैं, लूट मार मचाते हैं, तो हम अंततोगत्वा एक ही जवाब अपने पास तैयार रखते हैं कि हम अपने बच्चों के लिए, परिवार के लिए कर रहे हैं। असल में हम किसी के लिए नहीं कर रहे होते हैं, हम झूठ बोलते हैं केवल। शनिदेव उसी से विच्छेद करा देते हैं। आप चौथे भाव में आइए, ये मोक्ष का भाव है। प्रिय दर्शकों, यहां पर बैठकर के शनिदेव स्वतः कहीं ना कहीं एक भीतर ही भीतर वैराग्य की वृत्ति तो उत्पन्न नहीं कर देते हैं। जन्म कुंडली के चतुर्थ में मुझे ज्यादा बताने की ही आवश्यकता नहीं है कि जन्म कुंडली के चतुर्थ में बैठे हैं तो एक वैराग्य की वृत्ति तो उत्पन्न नहीं कर देते हैं, एक निराशा, निराशा कैसी निराशा, कामनाएं धीरे धीरे खत्म होने लगती क्योंकि उनकी दृष्टि लग्न पर भी तो पड़ रही होती है ना, दसवीं दृष्टि, लेकिन हमारी दृष्टि आज तीसरी दृष्टि की केवल चर्चा चल रही है। अब शनिदेव यहां बैठ करके अपनी तीसरी दृष्टि कहां पर डालते हैं? अर्थ पर। जन्म कुंडली का जो छठा भाव है वो भी अर्थ का भाव है, और अर्थ पर डाल करके कहीं ना कहीं याद रखिएगा कि जन्म कुंडली का छठवां भाव बुरा है। इस मामले में जब हम इसको गिनते हैं तो वो ऋण भाव आ जाता है। असल में जब हम धर्म अर्थ त्रिकोण को गिनेंगे तो अर्थ त्रिकोण में जन्म कुंडली का ये छठवां भाव आ जाएगा। तो चतुर्थ में बैठ करके अर्थ से आपको दूर करते हैं, और अर्थ से दूर करने का सबसे सरल तरीका क्या है? जातक के पैसे किन्हीं किन्हीं चीज़ों में, उसमें कई तरह से रोग भी आ सकता है, ऋण भी आ सकता है। हालांकि एक सूत्र तो ये कहता है कि जब इनकी दृष्टि विच्छेदात्मक है तो षष्ठ पर दृष्टि पड़ करके रोग रिपुर्ण से विच्छेद होना चाहिए, और ऐसा होता भी है। लेकिन साथ ही साथ जातक के मन में चूंकि चतुर्थ भाव वैराग्य का भाव है, मैंने बताया था वैराग्य त्रिकोण, तो वहां ऑलरेडी शनिदेव वैराग्य की स्थिति उत्पन्न कर देते हैं। तो वो धर अर्थ भी जो है वो, अच्छा अर्थ भी क्या है, आप जब तक चीजों से आपका मोह भंग न हो, चाहे वो अच्छे मायने में हो या बुरे मायने में, जब तक चीजों से मोह भंग न हो तब तक आप इन्हीं भौतिक चीजों के पीछे ही भागते रहते हैं। प्रिय दर्शकों, आप जन्म कुंडली के ठीक, मैंने चार भावों को गिनाया, मूल यही चार भाव थे, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। इन्हीं चारों भावों से आप शनिदेव की तीसरी दृष्टि को देखते चले जाइए। हर भाव में आप एक ही चीज पाएंगे कि असल में शनिदेव की तीसरी दृष्टि वैराग्य की दृष्टि है, और शनिदेव की तीसरी दृष्टि से केवल और केवल वैराग्य उत्पन्न हो रहा है। इसीलिए आम जनजीवन के दृष्टिकोण से देखें, भौतिक दृष्टिकोण से तो लगता है बहुत बुरा है। असल में शनिदेव की तीसरी दृष्टि बड़ी कमाल की दृष्टि है। आप कह सकते हैं कि उनकी ये तीसरी जो दृष्टि है वो केवल और केवल जातक का हित करने के लिए है, इस भव बंधन से, इस मोह के बंधन से बाहर निकालने के लिए। शनिदेव की तीसरी दृष्टि को आध्यात्मिक दृष्टि आप कहें, आध्यात्म के दृष्टिकोण से शनिदेव की तीसरी दृष्टि जबरदस्त है। आशा करता हूं शनिदेव की तीसरी दृष्टि को एक नए नजरिए से, नए तरीके से आपने देखा और समझा है। आज आज के लिए मुझे बस इतना इजाजत दीजिए। अब बहुत सारे ऐसे दर्शक होंगे जो कहेंगे कि बाकी के भावों में बताइए, बस मूल यही चार भाव है, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। इसी तरह से चारों भावों में आप चले जाइए। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।